हेलो बच्चों, आज हम paper tearing and pasting activity से कलरफुल बटरफ्लाई बनाने जा रहे हैं। पेरेंट्स, आप भी तैयार हो जाइए क्योंकि बच्चों के लिए बटरफ्लाई ड्रॉ करके आप ही को देनी है। तो सबसे पहले देखिए मैं बॉडी बना रही हूँ बटरफ्लाई की। आप चाहें पेरेंट्स तो अपने हिसाब से भी ड्रॉ कर सकते हैं बटरफ्लाई को। ये इसके विंग्स बन गए हैं और ये इसके टेंटिकल्स। यहाँ पे मैंने कलरफुल पेपर्स लिए हैं। ये है purple colour, red colour, green and yellow. सबसे पहले मैं पर्पल कलर का पेपर ले रही हूँ और इसे छोटे-छोटे पीसेस में टीयर कर रही हूँ। आप भी इसी तरीके से इसको टीयर करेंगे और कलेक्ट कर लेंगे। आप चाहें तो कोई और कलर का पेपर भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा रेड कलर का पेपर भी ले लेती हूँ और ग्रीन भी। ये येलो, ये देखो, ये इसकी बॉडी बनाई है मैंने येलो के लिए। तो पेपर को टीयर कर लिया है। सबसे पहले मैं बटरफ्लाई की बॉडी पे पेपर को टीयर करके पेस्ट कर रही हूँ। ये मैंने थोड़ा सा लंबा पेपर टीयर किया है और इसे स्टिक कर दिया है। पेरेंट्स, आप बच्चों के लिए ग्लू अप्लाई कर सकते हैं क्योंकि बच्चों को इसमें थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, नर्सरी के बच्चे हैं। ये देखिए, ये इसके विंग पर मैंने ग्लू अप्लाई किया है और अब एक-एक पीस को उठा करके मैं इसके विंग पर स्टिक कर रही हूँ। पास-पास में इसको चिपकाते जाना है, ज़्यादा दूर नहीं लगाने हैं पेपर्स को। इस एक्टिविटी को करने से बच्चों के Fine motor skills develop होते हैं, यानी कि इनकी फिंगर मसल्स डेवलप होती हैं, इनका हैंड आई कोऑर्डिनेशन भी डेवलप होता है, क्रिएटिविटी तो डेवलप होती ही है। ये एक विंग के अंदर जो कि पर्पल कलर का बन चुका है, लगभग पेपर पेस्ट हो चुके हैं। अब हम आते हैं दूसरे विंग में। इसे भी हमें पहले वाले की तरह ही करना है। एक एक पेपर को उठाते जाना है, एक एक पीस को उठाते जाना है और स्टिक करते जाना है।
अब आते हैं हम नीचे वाले विंग्स पर। यहाँ पे मैं ग्रीन कलर के पेपर्स के पीसेस स्टिक कर रही हूँ। आप चाहें तो कोई सा भी कलर का पेपर यूज़ कर सकते हैं। ये विंग्स लगभग रेडी हो चुके हैं। आप चाहें तो इन विंग्स को आप डेकोरेट और दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। इसमें कलरफुल बिंदी भी लगा सकते हैं या फिर कलरफुल पेपर को ही टीयर करके कहीं कहीं पे दूसरे दूसरे कलर के लगा के स्टिक कर सकते हैं, जैसे कि मैं अभी करने वाली हूँ। ये देखिए, रेड कलर के पीसेस यहाँ पे मैं स्टिक कर रही हूँ। येलो कलर के भी स्टिक कर दिए हैं। बच्चों, ये हमारी बटरफ्लाई रेडी है। टेंटिकल्स को हम मैंने स्केच पेन से ड्रॉ किया है। अब यहाँ हम लिखेंगे बी, बी फॉर बटरफ्लाई। आप चाहें तो बच्चों आउटलाइन भी ड्रॉ कर सकते हैं ब्लैक स्केच पेन से, जैसा कि मैं यहाँ पे अभी कर रही हूँ। मेरी बटरफ्लाई तो रेडी हो चुकी है। Now it's your turn. Bye bye.